Hello friends, good morning and welcome to YouTube channel EDUCATION NIKETAN. 69th BPSC prelims में शामिल होने जा रहे छात्रों को बीपीएससी के चेयरमैन श्री अतुल प्रसाद ने एक ट्वीट के माध्यम से गुड न्यूज़ दिया है। और गुड न्यूज़ यह है कि उनहत्तरवीं बीपीएससी में ई नामक जो भूत था, जो छात्रों को परेशान करके रखा था, उससे छात्रों को मुक्ति मिलेगी। यानी कि इस बार अब पाँच option के जगह पे जो ए बी सी डी और जो ई होता था, तो ई option से छात्रों को मुक्ति मिलेगी और केवल चार option होंगे जो सामान्यतः यूपीएससी या अन्य परीक्षाओं में होते हैं। दूसरी बड़ी बात है कि जो निगेटिव होगा वो वन थर्ड होगा, यानी कि अब आपको चार option मिलेंगे और वन थर्ड निगेटिव होगा। यानी कि पैटर्न जो है, मार्किंग पैटर्न की जहाँ तक बात करें, क्वेश्चन की लेवल को अगर छोड़ दें, क्वेश्चन को पूछने का पैटर्न छोड़ दें, तो मार्किंग पैटर्न जो होगा एकदम यूपीएससी जैसा हो जाएगा, वन थर्ड निगेटिव और चार option. तो हमें लगता है कि ये चीर प्रतीक्षित मांग थी छात्रों की कि किसी भी स्थिति में ई option को हटाया जाए, क्योंकि ई option के कारण प्रश्न का आंसर क्या होगा इसको लेकर लगातार विवाद की स्थिति बनी रहती है। बीपीएससी कितना भी क्लैरिफिकेशन दे दे, दो बार आंसर को रिवाइज कर ले, फिर भी छात्रों के मन में एक जो संतुष्टि का भाव है वो नहीं उत्पन्न हो पाता है। तो ये सराहनीय कदम है, हम इसकी सराहना करते हैं। साथ ही साथ जो उनहत्तरवीं बीपीएससी प्रीलिम्स परीक्षा में शामिल होने जा रहे हैं उन छात्रों से एक निवेदन है कि अभी जो टीआरई एंड टीचर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन के जितने भी क्वेश्चन पत्र हैं, सॉरी, चाहे वो प्राइमरी का हो, सेकेंडरी का हो या सीनियर सेकेंडरी का हो, इनके जीएस पोर्शन के जितने भी प्रश्न हैं, यानी 120 प्रश्न हो जाएंगे, 40 इंटू थ्री अगर आप कर लोगे तो, खासकर मैथ के और जो प्रश्न साइंस के हैं उन प्रश्नों को आप ठीक ठाक मगअप कर लें। साथ ही साथ आप देखें कि किन टॉपिक से करंट अफेयर्स में बीपीएससी प्रश्न पूछ रही है। जैसे मान लो कि डेट से रिलेटेड अगर प्रश्न पूछ रही है तो आपके दिमाग में होना चाहिए कि पिछले छः महीने की जो इंपॉर्टेंट डेट है, जैसे मान लो चंद्रयान थ्री का लॉन्चिंग डेट फोर्टीन जुलाई हो, या जिस दिन उसकी लैंडिंग हुई थी चंद्रमा पर साउथ पोल पे, वो वाली डेट यानी तेईस अगस्त, इसरो के चेयरमैन कौन है, जो विभिन्न स्पेस में इस तरीके के मिशन हुए हैं इतिहास में, उसके नाम, उसके ईयर, इन सब चीज़ों को आप मगअप करेंगे। साथ ही साथ बिहार की जो डेवलपमेंट है तो प्रीवियस वन ईयर के डेवलपमेंट को आप कवर करने की कोशिश करें। साथ ही साथ एक प्रोबेबल लिस्ट बना लें हंड्रेड से वन हंड्रेड फिफ्टी टॉपिक्स की और उसके बारे में अच्छे से गो थ्रू करें। जैसे पर्सनालिटीज में अगर हिस्ट्री में आप बनाते हो, बिरसा मुंडा, स्वामी सहजानंद, जयप्रकाश नारायण, यानी बिहार के जितने भी ऐतिहासिक पर्सनालिटीज हैं, अगर आप उनकी एक लिस्ट बना लेते हैं और उनके बारे में गो थ्रू अच्छे से करते हैं कि मान लो कि बिरसा मुंडा का झारखंड के आंदोलन में क्या योगदान रहा, उनको जेल में कि हर छोटी छोटी फैक्ट्स को आपको मगअप करना पड़ेगा। अगर आप ऐसा करते हैं, क्योंकि जब वन थर्ड निगेटिव हो गया तब तुक्केबाजी बहुत हद तक चलने वाली है नहीं, तो अब आपको पहले से तुलना में ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि अब तुक्केबाजी का खेल लगभग ख़त्म हो गया है। और कट ऑफ जो कि सेवेंटी परसेंट पहुँच गया था सिक्सटी सेवेंथ में, वो धीरे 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 करके अपने रेंज में वापस, जो उसका रेंज था अस्सी नब्बे और हो सकता है पचहत्तर वाले रेंज में भी आ सकता है अगर प्रश्न के लेवल को थोड़ा सा टफ कर दिया जाए वन थर्ड निगेटिव के साथ। तो तो अब आपको इस पर थोड़ा सा अपने पैटर्न तैयारी के तरीके में भी परिवर्तन लाना होगा। और जहाँ तक सिक्सटी सेवेंथ की बात है तो सिक्सटी सेवेंथ बीपीएससी का इंटरव्यू प्रोग्राम हमारे प्लेटफॉर्म पर शुरू किया जाएगा, जिसकी की सूचना आपको उचित समय पर प्रदान की जाएगी। धन्यवाद।